नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 6, 7, 8 और 9 जून के लिए दैनिक राशिफल आईए शुरू करते हैं और देखते हैं आपका आने वाला दिन कैसा रहेगा पाचवी राशी लेते हैं लियो यानि सिंग राशी आपको अपने आपको लाइम लाइट में लाना नहीं चाहिए यही आपके लिए बेहतर है और वास्तों में यह आपके लिए बेहतर भी है आपको चाहिए कि आप लाइम लाइट में आने की बजाए अपने कारे को करते नहीं, अपने कारे में लगन के साथ जुटे रहें और अगर दिन का कुछ समय ऐसा मिलता है जब आप इत्मिनान से रुक सकते हैं तो रुकें, विचार करें या रेश्ट करें साथ जून आपके लिए बढ़िया दिन नहीं है क्योंकि इस दिन आप एक त्रिकोडिया समस्या में फस सकते हैं ऐसी समस्या में जिसका हल आपके पास वरतमाल परिस्थितियों में नहीं होगा तो ऐसे में क्या करना चाहिए ऐसे में करना ये चाहिए कि उन परिस्थितियों को जितनी ज़्यादा कोशिश हो सके टालने की कोशिश करेंगे जितना ज़्यादा आप इन परिसितियों को टालने की कोशिश करेंगे यह automatically set होनी शुरू हो जाएंगी क्योंकि यह situation आपने बुलाई नहीं है तो इस situation से आपको खुद निकलना भी नहीं है आप इस situation से खुद बखुद निकल जाएंगे और जैसे ही यह situation का दोर खत्म होगा सारी चीजे पुना एक बार सामानी हो जाएंगे लेकिन अगर आपके उपर 7 जून को आरोप लगे तो आपको उस आरोप का सामना जरूर करना चाहिए 8 जून के दिन आप अपने धन को लेकर के काफी सोच विचार करेंगे शोचनी मुद्रा आपकी रहेगी और इस शोचनी मुद्रा में आप अपने धन को सही प्रकार से कैसे रख रखाओ करें कैसे मैनेज करें कहां इन्वेस्ट करें इस सब के बारे में विचार करेंगे, बातचीत करेंगे आपके द्वारा लिया गया निरणय आठ तारिक को बढ़ियां होगा आपके फ्यूचर के लिए फायदे मंद होगा 9 तारिक को आपको समाल करेना चाहिए आपका वाद विवाद हो सकता है किसी से या जगड़ा भी हो सकता है इसलिए कोशिश करें कि अपने वाणी पर नियंतर रखें और अगर कहीं पर जगड़े की इस्थिती बन रही है तो उस इस्थिती को यथा संभव खत्म कर दें या वहाँ से हट जाएं प्रेम संबंधों के लिए 7 और 9 तारिक बढ़िया नहीं है 8 तारिक सामन है 6 तारिक अच्छी है तो दोस्तों यह था दैनिक राशिफल 6, 7, 8 और 9 जून के लिए मेरा करेक्रम आपको कैसा लगा आप अपने सुझाओ कमेंट सेक्षन में दे सकते हैं वीडियो को लाइक और शेयर करिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा धन्यवाद नमस्कार